गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे कि एक सीक्वेंस को हम arithmetic progression कैसे कहेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले जो डेफिनेशन है उसको हम ध्यान से देखेंगे। तो डेफिनेशन है कि a sequence A one A two A three up to so on A n is called arithmetic progression और arithmetic sequence if a n plus one is equal to a n plus d. अब हम इसमें इसका मतलब क्या है कि अगर हमारे पास एक sequence a one a two a three up to so on a n है तो उसमें अगर हमारे पास हमने कोई भी टर्म निकालनी है, जैसे कि हमने अगर ए टू निकालना है तो उसके लिए हमें ए वन का पता होना ज़रूरी है। और इस फॉर्मूला में हमारे पास n जो है वो क्या होगा, एक नेचुरल नंबर होगा, और जो ए वन होगी, ए वन मतलब जब हम n की वैल्यू वन पुट करेंगे, ए वन हमारे पास क्या होगी, जब हम इसमें n की वैल्यू वन पुट करेंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, ए वन प्लस डी। तो इसका मतलब a two is equal to a one plus d. अब हमारे पास जो ए वन है वो हमारे पास क्या होगा, फर्स्ट टर्म होगी, और जो हमारे पास डी है उसको हम क्या बोलेंगे, common difference. ओके, तो अब हमारे पास इसका मतलब है कि हमारे पास एक टर्म में जब हम एक डी मतलब common difference को ऐड करते हैं तो हमारे पास नेक्स्ट टर्म जो है वो सीक्वेंस की बनती है। बट हम इसको एक और एक और मेथड से या एक और वे से देख सकते हैं कि अगर हमारे पास अगर हमारे पास a n plus one is equal to a n plus d है तो यहाँ से हमारे पास a n plus one minus a n is equal to d. अब इसका मतलब है कि अगर हमारे पास कोई भी दो सीक्वेंस जो है, सीक्वेंस कोई भी है, उसमें अगर हम दो टर्म्स लेते हैं तो उन दो टर्म्स का जो डिफरेंस होगा वो क्या होगा, डी होना चाहिए। अब डी हमारे पास क्या है, common difference. common difference जो होगा वो आपका सीक्वेंस में से निकल कर आएगा। अब कोई भी आपको ऐसी जो सीक्वेंस दी होगी जिसमें अगर आपके पास कोई भी दो नंबर्स आप लो, जैसे अगर मैं यहाँ से लेता हूँ, मेरे पास एक एग्जांपल है टू फोर सिक्स एट। अब इसमें से मैं कोई भी दो टर्म्स उठा लूँ, जैसे मैंने सिक्स एंड एट उठा लिया। अब सिक्स जो है वो क्या है, ए थ्री है, और हमारे पास एट क्या है, ए फोर। अब इसको मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ a one comma a two comma a three comma a four up to so. तो अब हमारे पास जो है ए थ्री, ए थ्री, तो हमारे पास जो किसी सीक्वेंस को हम अगर हमने अर्थमेटिक या AP कहना है तो उसके लिए हमारे पास क्या होगा, A four minus A A three is equal to eight minus six is equal to two. इसका मतलब है कि हमारे पास जो डी की वैल्यू है वो क्या है, टू। अगर जे किसी और दो टर्म्स के लिए भी सेम आएगी तब हमारे पास जो सीक्वेंस होगी वो हमारे पास क्या होगी, AP होगी। तो अगर मैं अब हम जनरल एक सीक्वेंस बना लेते हैं जो हम इसी सभी चैप्टर में जो हमने पूरे कंप्लीट चैप्टर में पढ़ना है, तो उसके लिए सबसे पहले हमारे पास पता होना चाहिए कि हमारे पास फर्स्ट टर्म कौन सी है, वो हमने लेट कर ली कि वो हमारे पास क्या होगी, ए, एंड common difference जो हमारे पास है वो क्या होगा, डी। ओके, तो अब हम एक सीक्वेंस लिखते हैं। सीक्वेंस की जो टर्म्स होती हैं वो क्या होती हैं, A one, A two, A three, A four up to so on. अब इसमें हमारे पास जो ए वन है वो हमने क्या लिया हुआ है, फर्स्ट टर्म है। हमने पहले हम पहले बोल चुके हैं कि हमारे पास जो ए वन होगी वो हमारे पास क्या होगी, फर्स्ट टर्म होगी। तो मैंने ए वन को क्या मान लिया, ए। अब हम इस फॉर्मूले को अगर हम अब ए टू की वैल्यू निकालनी है तो ए टू की वैल्यू हम कहाँ से निकालेंगे, यहाँ से, कहाँ से, यहाँ से। तो यहाँ पर अगर हम n की वैल्यू टू पुट कर दें, सॉरी n की वैल्यू वन पुट कर दें तो हमारे पास क्या बन जाएगा, A two is equal to A one plus D. तो वही हमने यहाँ पे लिखा है ए टू की वैल्यू क्या है हमारे पास, ए प्लस डी। अब ए वन प्लस डी है तो इसका मतलब है कि हमारे पास ए वन क्या है, फर्स्ट टर्म है। तो फर्स्ट टर्म हमने क्या ली है, क्या हमने सपोज क्या किया है कि हमारे पास फर्स्ट टर्म जो होगी वो क्या होगी, ए। ओके, तो अब हमारे पास फर्स्ट टर्म ए है तो ए प्लस डी आ जाएगा। अब अगर मैंने यहाँ पर ए थ्री की वैल्यू निकालनी है तो एन की वैल्यू क्या पुट करेंगे हम, ए टू, तो ए टू प्लस डी। ऐसे करते करते हमारे पास जो टर्म्स बन जाएंगी वो सीक्वेंस की या हमारे AP की, AP की जो टर्म्स होंगी वो ऐसी होंगी। अब बात करते हैं कि हमारे पास nth term कैसे होगी। और जब हम ए टू निकालते हैं तो ए वन डी आता है, अगर हम ए थ्री निकालते हैं तो ए टू डी आता है, जब ए फोर निकालते हैं तो ए प्लस थ्री डी आता है। मतलब कि जहां पर एन की वैल्यू डालते हैं वह हमारे पास डी के साथ एक कम आती है। तो वैसे ही हमने A N is equal to A plus N minus one D निकाल दिया। Now we discuss the properties of an AP. First property, if we add constant to each term of an AP, the resulting sequence is also AP. वो कह रहा है कि अगर हमारे पास कोई सीक्वेंस है जो कि AP है, तो अगर हम उस सीक्वेंस में सीक्वेंस की जितनी भी टर्म्स हैं उसमें अगर हम कोई भी एक नंबर ऐड करें उसके बाद जो सीक्वेंस बनेगी वो सीक्वेंस भी क्या होगी? AP होगी। तो इसको समझने के लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट की हम जो अगर एग्जांपल लें तो वो एग्जांपल्स क्या होगी? तो जैसे फर्स्ट एग्जांपल है हमारे पास two four six eight up to so. तो हमारी फर्स्ट प्रॉपर्टी कहती है कि अगर हम सीक्वेंस की जो सीक्वेंस जो AP है उनकी टर्म्स में एक सेम नंबर ऐड करें, तो मैं कहता हूं कि add one to each terms of of an given AP। इसका मतलब है कि अगर हम इन सभी टर्म्स में वन वन क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, तो अगर मैं वन वन ऐड कर रहा हूं तो क्या बन जाएगा, two plus one, four plus one, six plus one, eight plus one up to so on. तो टू प्लस वन क्या बन गया, थ्री, फिर क्या आ गया फाइव, फिर क्या आ गया सेवन, और फिर क्या आया हमारे पास नाइन। अब ऐड करने के बाद हमारे पास न्यू सीक्वेंस जो बनी है थ्री फाइव सेवन नाइन। तो अब हम इसको चेक करेंगे कि हमारे पास ये जो सीक्वेंस है वो क्या AP बनती है। तो AP के लिए हम कहते हैं कि कोई भी आप दो टर्म्स उठा लो, उनको सब्ट्रैक्ट करो और उनका जो आएगा common difference वो सभी टर्म्स के लिए सेम होना चाहिए। जैसे अगर मैं लूँ सेवन, अब ए थ्री हमारे पास है सेवन और ए फोर हमारे पास है नाइन, तो A four minus A three हमारे पास क्या आ जाएगा, और nine minus seven is equal to two. Similarly A one is equal to three, A two is equal to five, तो डी हमारे पास आ जाएगा A two minus A one is equal to five minus three is equal to. तो अब दो टर्म्स हमने कोई भी ली, कॉन्सिक्यूटिव टर्म्स ली हमने, तो उसका अगर हमने डी निकाला, डी मतलब common difference निकाला, तो हमारे पास दोनों का क्या आया, two and two. It mean कि अगर हमारे पास कोई भी दो टर्म्स के लिए common difference अगर हमारे पास सेम आता है तो जो हमारी दी हुई सीक्वेंस है, जब हमने जो बनाई है वो हमारे पास क्या होगी, AP होगी। ओके, तो सिमिलरली इसके बाद हमारे पास जो आएगा कि सेकंड पॉइंट है कि अगर हम एक सेम नंबर क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं एक दी हुई सीक्वेंस को, सीक्वेंस की टर्म्स में से जो कि हमारे पास AP है, तो उसके बाद जो सीक्वेंस बनेगी वो भी हमारे पास क्या होगी, AP होगी। सिमिलरली मल्टीप्लाई करते हैं और डिवाइड करते हैं, तो ये सेम प्रोसीजर आपका बाकी थ्री पॉइंट्स के लिए भी अप्लाई होगा। Okay, thanks students.